नमस्कार दोस्तों, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि GM Neck M Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, GM Neck M Tablet को कैसे लेना चाहिए, और GM Neck M Tablet की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी दिस्कस करेंगे कि GM Neck M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावध भानिया रखनी चाहिए, GM Neck M एक ब्रैंड नेम है, GM Neck M Tablet के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, GM Neck M Tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजीशन ग्लिमेपिराइड और मेटफोर्मिन होता है, जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली GM Neck M Tablet को लेने की सला दे सकता है, GM Neck M Tablet का उप्योगर टाइप टू डाइबटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है, GM Neck M Tablet शरीर में ब्लड शुगर के रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, और शरीर की नसे डैमेज हो सकती है, इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है। खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में GM NEC M टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में GM NEC M टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे दस्त होना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स GM NEC M टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं। इसके अलावा GM NEC M टैबलेट की वज़ह से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। डॉक्टर शुरुआत में GM NEC M1 टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं। GM Neck M Tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए GM Neck M Tablet की दोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में बलड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए आपको GM Neck M Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की GM Neck M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रन में करने के लिए आपको GM Neck M Tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए चिंता वतनाव से बचना चाहिए परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर GM Neck M Tablet को लेना recommended नहीं होता है बलड़ शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको GM Neck M Tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको GM Neck M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए प्रेग्नेंट महिलाओं में बलड़ शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए GM Neck M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सबस्क्राइब कर लेना और अगर आपका GM Neck M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं